संसार करांटी की टीम आज रामसरूफ चिरंजिलाल कैथल में शोरूम पे पहुंचिए एलेक्टरनिक शोरूम पे और आज हम यहां प्रिंश जी से जानने का परियास करेंगे कि वह आपने ब्यावसाय के बारे में कुछ बताएंगे करमिर जी उनसे बाचित करेंगे तो प्रिंश जी आप संसार करांटी के इनके साथ हैं समय और हम जानना चाहते हैं कि वर्दमान में हम देख रहे हैं दन के अवाव में या बहुत दोसुत सभीदानी दिन परती जिन बढ़ती जा रहे हैं इनको देखते वह सोटकट भी युवां उन्हें अपना लिया अपनी अविस्तार से जानना में चाहता हूं भी क्या सुविदा हैं जिसके वज़े से दंग की कमी हो रहे हैं बहुत बहुत प्रोत करवाया जा सकता है थोड़ा बताएं आप इस तार से जीसका में मोटो यह है जैसे कोई बंदा मान के चलो एसी खरीदना चाहरा है लेकिन वो उस हो एक टाइम में या बंटाइम इलंवेस्टमेंट करके वह उसकी रीच में नहीं है तो इसमें अलग से कोई इंटरेस्ट भी लगता है जी कोई इंटरस्ट नहीं है ये कम्पनी की तरफ से है बजाज फाइंस की तरफ से इसमें 0% फाइंस है और खासकर युझ यमाउं के चलो गोर्मेंट की तरफ से, प्राइवेट कंपनीज की तरफ से, सारे यूथ को मान के चलो अच्छे से इंप्रोड हो जाए, तो इस टाइप की कोई भी मतलब दिक्कत नहीं आएगी, जो आपर क्रेक्टिक पास हमाजी कहां को रहे हैं, उन में उनका ग्राफ डाउन आएगा तो यदि सब रोजगार की बात करें तो उसके माद्यम से भी में रोजगारी का हल हो सकते हैं, जी बिल्कुल जी बिल्कुल, तो ये थे हमारे साथ राम सुरूप चरंजीलाल इलेक्ट्रोनिक्स के संचालक प्रिंस भोयल जी इन्होंने बताया, हमारे पास जो बजाज कुछ नहीं देना पड़ता है, इसके साथ साथ इन्होंने कहा, युगाओं की यदि सोटकट की बात जहां तक आते हैं, बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा इन्होंने बताया, लेकिन सबरोजगार के माद्यम से और प्राइवेट सेक्टर में रोजगार को इसे मुक्त हो सकते हैं, कैसल से संसार करांती गलिए करमवीर आ रही है,